गाइज आज के इस Tutorial में हम लोग बात करेंगे singly linked list insertion at nth position. इसका मतलब ये है कि एक लिस्ट आपको दे दिया जाता है और आपको कहा जाएगा कि इस स्पेसिफिक पोजीशन पर आपको एक Node इंसर्ट करना है, यानी कि पोजीशन नंबर वन पर हो सकता है, पोजीशन नंबर टू पर, पोजीशन नंबर थ्री पर, किसी भी पोजीशन पर आपको यूज़र द्वारा कहा जा सकता है कि उस पोजीशन पर एक नया Node इंसर्ट करना है और किस पोजीशन पर करना है ये आपको यूज़र बताएगा, ठीक है, आपके प्रोग्राम में। ओके, सो ये कैसे करते हैं अभी हम लोग वही देखने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग एक नया Node बना लेते हैं, बिकॉज हमें एक Node इंसर्ट करना है, तो हमारे पास एक Node होना चाहिए। सो ये हमारा Node है। Node कैसे बनाते हैं हम लोग बहुत बार देख चुके हैं, इसलिए मैंने इसको स्किप किया हुआ है पूरा कॉन्सेप्ट को। फिलहाल मैं बता देता हूँ कि एक स्ट्रक्चर होता है जो कि एक Node को रिप्रेजेंट करता है और टेम्प के लिए हम टेम्प का यूज़ करके हम लोग एक मेमोरी ब्लॉक क्रिएट कर लेते हैं। तो इस तरीके से एक Node आपका बन गया, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि टेम्प इस तरह के मैलॉक का जो आप यूज़ करके एक मेमोरी ब्लॉक क्रिएट करते हैं, जिसमें सभी चीज़ों में गार्बेज रहता है, किसी में कुछ भी नहीं, इसलिए आपने मैंने सिर्फ इन्फो लिखा हुआ और लिंक लिखा हुआ, उसमें कोई भी वैल्यू आपको नहीं मिलता है, ठीक है, गार्बेज रहता है उसमें। अगर मैंने ये नहीं बताया था तो अभी जान लीजिए, ठीक है। ओके, अब यूज़र से आप पूछते हैं अपने प्रोग्राम में, आप स्क्रीन पर एक मैसेज प्रिंट करते हैं कि किस पोजीशन पर आपको इंसर्ट करना है। तो यूज़र आपको कहता है कि पोजीशन नंबर थ्री पर मुझे इंसर्ट करना है। सो पोजीशन नंबर थ्री पहले क्या होता है ये लॉजिकली जान लेते हैं। पोजीशन नंबर वन जिस Node का एड्रेस, जैसे कि ये पहला जो Node है वो पोजीशन नंबर वन है, और दूसरा जो एड्रेस आप यहाँ, जैसे कि ये पहला Node है हमारा, तो ये पोजीशन नंबर वन हो गया, ये पोजीशन नंबर आपका टू हो गया, और पोजीशन नंबर थ्री होगा यहाँ। अभी तो पोजीशन नंबर थ्री पर ये है, लेकिन ये कह रहा है कि यहाँ मुझको इंसर्ट करना है, यानी कि इन दोनों के बीच में यहाँ आपको इंसर्ट करना है एक नया Node. तो इंसर्शन के बाद पोजीशन नंबर वन ये, पोजीशन नंबर टू ये, पोजीशन नंबर थ्री ये और पोजीशन नंबर फोर ये हो जाएगा। ओके, सो ये पूरा कॉन्सेप्ट है। सो, कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक पॉइंटर P बनाना है और P इक्वल स्टार्ट कर देना, जिससे कि ये फर्स्ट Node को पॉइंट करना स्टार्ट कर देगा। हम लोग P का यूज़ करके ट्रेवर्स करेंगे और उस Node तक पहुंचेंगे जिस Node तक हमें इंसर्ट करना है नया Node, ठीक है। बल्कि हम लोग उस Node तक पहुंचेंगे जिसके बाद हमें इंसर्ट करना है नया Node, ठीक है। सो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग ट्रेवर्स करते हैं और पहुंचते हैं उस Node तक। जैसे कि अगर थर्ड पोजीशन कहा जाए तो आप ट्रेवर्स कीजिए थर्ड से एक कम, ठीक है। सो थर्ड से एक कम तक मैंने ट्रेवर्स किया और मैं यहाँ तक पहुँच गया। मुझे यहाँ इंसर्ट करना है तो इससे एक कम तक मैं ट्रेवर्स करूँगा, मैं यहाँ तक पहुँच गया, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ जो लिंक है, सबसे पहला जो स्टेप है ये है, ठीक है। यहाँ जो आपका नया Node है इसके लिंक पार्ट में आपको इसका एड्रेस रखना है। ये 300 यहाँ आपने रख दिया। ये इस ये करने से क्या होता है कि आपका जो हम लोग जानते हैं कि Singly Linked List में अगर आपको इसको कनेक्ट करना है तो आप अगर यहाँ इसके लिंक पार्ट में इसका एड्रेस अगर रख देते हैं तो ये Singly Linked List से कनेक्टेड हो जाता है, ये हम लोग जानते हैं। इसीलिए हम लोगों ने यहाँ 300 लिखा हुआ है जिससे कि ये इससे लिंक्ड हो जाए, ठीक है। अभी हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है वह ये है कि यहाँ से 300 को हटाकर आप इसका एड्रेस यानी कि 400 यहाँ कर दें तो ये इससे डिसअटैच होकर, बिकॉज यहाँ 300 हट चुका है तो अब इससे इसका इसका कोई अटैचमेंट नहीं है, इससे डिसअटैच होकर अब ये इससे अटैच हो जाएगा। बस इतना ही काम आपको करना है, इसमें हम लोग कुछ करते नहीं है, बस एड्रेस को स्वैप करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर, इसका एड्रेस उसके पास, उसका एड्रेस इसके पास, बस यही हेराफेरी होती है और आपका Singly Linked List ये तैयार है, ठीक है। सो आप देख पाएंगे कि ये फर्स्ट पोजीशन, सेकंड पोजीशन और ये आप, अब आपका थर्ड पोजीशन हो गया है। थर्ड पोजीशन पर आपने नया Node इंसर्ट कर लिया है और ये आपका अभी फोर्थ पोजीशन पर इंसर्ट है। ओके, सो इस तरीके से आपको इंसर्ट करना है अपना nth पोजीशन पर, कहीं भी आपको कहा जाए थर्ड हो, फोर्थ हो, फिफ्थ हो, इस तरीके से आपको सेम प्रोसेस के साथ इसको करने का है। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि मैंने जो स्टेप, मैं जो स्टेप बताता हूँ किसी भी, चाहे वो एट बिगनिंग हो, एट एंड हो या फिर एट nth पोजीशन हो, मैं जो स्टेप बताता हूँ उसी स्टेप को आपको फॉलो करना है। मेरा कहने का मतलब ये है कि थोड़ा सा पीछे अगर हाँ हम लोग आएँ तो मैंने कहा कि सबसे पहले नए Node के लिंक पार्ट को आपको हटाना है और इसका एड्रेस यहाँ रखना है, तो यही स्टेप होगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि पहले आपने इसको हटाया, यहाँ पर 400 कर दिया तो उससे गड़बड़ हो जाएगा। उससे गड़बड़ क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। आप अगर यहाँ 300 को पहले हटाते हैं, ठीक है, जैसे कि पीछे आए और इस तरीके से हमारा, अगर आप यहाँ 300 को हटाकर 400 कर देते हैं तो ये इसे डिसअटैच हो जाता है और इसका जो मतलब ये खो जाएगा आपके लिस्ट में, इसको कोई भी पॉइंट नहीं करेगा, इसका आप इसको आप फाइंड नहीं कर पाएंगे कि इसको अब फाइंड करने का आपके पास कोई जरिया नहीं रहेगा, ये मतलब खो ही जाएगा। समझ लीजिए कि आपके लिस्ट में कहीं गार्बेज की तरीके से या फिर लावारिस के तरीके से पड़ा हुआ रहेगा, इसका कोई भी आइडेंटिफायर नहीं होगा। ओके, सो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं कि लिंक को हटाते हैं और इसको 400 करते हैं, जिससे कि ये लिंक रहता है और साथ में ये भी इससे लिंक है, इसीलिए हम लोग इसका पता भी लगा सकते हैं। ओके, तो सिंपली हम लोग क्या करते हैं कि जैसे 300 से जब इसको 400 करते हैं ये ऑटोमेटिक डिसअटैच इससे हो जाता है और ये फिर से इससे अटैच हो जाता है, ठीक है। तो आपको स्टेप जो बताया जाता है उसको आप फॉलो करेंगे, आप मतलब फर्स्ट को सेकंड में, सेकंड को फर्स्ट में नहीं कर सकते। ओके, सो इसका ये था लॉजिकली। अब हम लोग कोड्स के थ्रू देख लेते हैं कि कोड क्या क्या हमें लिखना पड़ सकता है अपने प्रोग्राम में, ठीक है। So insertion at nth position in singly linked list. सबसे पहले हम लोगों ने देखा कि इस तरीके से हमारे पास एक लिस्ट होगा और इस लिस्ट के nth पोजीशन पर हमें कोई Node इंसर्ट करना है। तो सबसे पहले हमें एक Node चाहिए, तो ये हमारा Node है, ठीक है। Node क्रिएट करने का मैंने यहाँ कोड नहीं लिखा हुआ है बिकॉज हम लोग जानते हैं कि स्ट्रक्चर है हमारे पास जो कि एक Node को रिप्रेजेंट करता है और टीएमपी के थ्रू हम लोग उसका मेमोरी ब्लॉक क्रिएट कर लेते हैं। और टीएमपी क्या है? टीएमपी एक पॉइंटर है।
ओके, ये सब चीज़ें मैं आपको जब हम लोग प्रोग्राम प्रोग्राम बनाएंगे, मे बी नेक्स्ट वीडियो में प्रोग्राम हम लोग देखेंगे इंसर्शन का, उसमें मैं आपको और अच्छे तरीके से बता दिया करूँगा, ठीक है। ओके, सो आगे क्या करने वाले हैं हम लोग कि हम लोग लिखते हैं, यूज़र से पूछते हैं कि किस पोजीशन पर आपको इंसर्ट करना है। यूज़र हमें कहता है कि थर्ड पोजीशन पर इंसर्ट करना है, तो थर्ड पोजीशन का सबसे पहले हम लोगों को पता लगाना पड़ेगा। एक्चुअली हम लोग पता लगाते हैं जहाँ इंसर्ट करना, मतलब जिस Node के बाद इंसर्ट करना है उस Node का ही पता लगाते हैं, यानी कि पोजीशन माइनस वन। यानी कि यूज़र का हम यूज़र अगर हमें कहता है कि थर्ड पोजीशन पर इंसर्ट करना है तो हम लोग पोजीशन माइनस वन तक Node का पता लगाते हैं, पोजीशन माइनस वन Node का, पोजीशन माइनस वन Node का पता लगाते हैं, ठीक है। सो उसके लिए पोजीशन का पता लगाने के लिए यानी कि आपको ट्रेवर्स करना पड़ेगा। अगर टेक्निकली हम लोग वर्ड यूज़ करें तो आपको ट्रेवर्स करके वहाँ तक जाना पड़ेगा जिस पोजीशन को यूज़र ने बताया है। बट प्रोग्राम में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग उस पोजीशन तक जाते हैं जिसके बाद हमें इंसर्ट करना है। सो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक पॉइंटर पी बनाते हैं और कोड लिखते हैं पी इक्वल स्टार्ट, जिससे कि ये फर्स्ट Node को पॉइंट करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग एक फोर लूप लगाते हैं ट्रेवर्स करने के लिए। हम लोगों ने देखा कि हम लोग ट्रेवर्स करने के लिए वाइल लूप लगाते हैं, बट यहाँ हम लोग फोर लूप का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो फोर लूप में हम मैंने क्या लिखा हुआ है कि फोर आई इक्वल वन, यानी कि वन से स्टार्ट होगा, I less than position minus one, यानी कि three minus one two, and P not equal null, यानी कि ये कंडीशन अगर ट्रू है तो आपका फोर लूप रन करेगा, अदरवाइज आपका फोर लूप रन नहीं करेगा, ठीक है। सो हम लोग मेनली कर क्या रहे हैं कि हम लोग पोजीशन माइनस वन यानी कि पोजीशन थ्री है माइनस वन, यानी कि one sorry I less than two and P not equal null रहेगा, तब तक ये लूप आपका रन करने वाला। और इसमें होगा क्या, इस लूप के अंदर कौन सा कोड एग्जीक्यूट होगा, उसके अंदर कोड एग्जीक्यूट होगा P equal P arrow link. अभी ये कोड क्या करता है ये हम लोग जरा सा देख लेते हैं, ठीक है। जैसे कि जब ये लूप पहली बार रन करेगा तो हमारे पास होगा आई का वैल्यू वन लेस देन पोजीशन होगा थ्री माइनस वन, यानी कि यहाँ हो जाएगा आपका two and and P not equal null, ठीक है। I hope कि हैंड राइटिंग तो आप लोगों को पता चल ही रहा होगा, ठीक है। ये ये हमारे पास कंडीशन है, तो ये कंडीशन ट्रू होना चाहिए। ये एंड एंड लिखा हुआ है ना, अजीब सा लिखा हुआ मैंने, मुझे खुद पता नहीं चल रहा कि मैंने क्या लिखा हुआ। अच्छा ठीक है, okay sir, one less than two and and, यानी कि ये एंड एंड का मतलब ये होता है कि ये कंडीशन और ये कंडीशन, यानी कि ये पोजीशन माइनस वन और ये पी नॉट इक्वल, ये दोनों ट्रू होगा तभी ये इस पूरे कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। सो यहाँ हो ये रहा है कि ये जब लूप पहली बार रन करता है तो ये चीज़ें होती हैं, यानी कि आई का वैल्यू वन रहता है, टू एंड पी नॉट। तो चलिए चेक करते हैं, जब ये लूप पहली बार रन कर रहा है तो क्या होगा कि ये कंडीशन चेक किया, कंडीशन अभी, अभी क्या, अभी ट्रू है कंडीशन, क्यों? क्योंकि वन जो है वो लेस देन टू है और एंड एंड की बात करें तो पी नॉट इक्वल नल है। पी में क्या है, पी में है हंड्रेड, तो पी तो नल नहीं है, तो ये दोनों ही कंडीशन ट्रू है। तो चूँकि दोनों ही कंडीशन ट्रू है इसीलिए ये फोर लूप रन कर सकता है। जब ये फोर लूप रन करता है तब क्या होता है, देखिए जब ये फोर लूप रन करेगा तो आपका यहाँ पी इक्वल हो जाएगा पी लिंक। पी लिंक में क्या है, पी लिंक में है टू हंड्रेड, यानी कि ये जो पी है जो अभी इसको पॉइंट कर रहा है ये ट्रेवर्स करके आएगा आपके यहाँ, आपका यहाँ, ठीक है, पी इक्वल जहाँ टू हंड्रेड होगा वहाँ। ओके, सो ये इस फोर लूप के एक बार एग्जीक्यूट होने से पी यहाँ से ट्रेवर्स करके यहाँ चला आता है और जब ये लूप दोबारा रन करेगा, जब ये लूप दोबारा रन करता है तो इसको यहाँ क्या मिलता है कि आई का वैल्यू बाय वन इंक्रीज करता है इस आई प्लस प्लस के थ्रू, और ये टू लेस देन टू, अब देखिए टू लेस देन टू यही आपका जो कंडीशन है फॉल्स हो गया। ऐसे अगर देखा जाए तो and and P not equal to null, ये कंडीशन यहाँ से यहाँ तक कंडीशन आपका ट्रू है बिकॉज पी इक्वल है कितना टू हंड्रेड, तो ये कंडीशन ट्रू है। बट पी बट ये जो टू लिखा हुआ यानी कि टू लेस देन टू, ये कंडीशन मीट नहीं कर रहा है, इसकी वजह से मतलब ये दोनों ही कंडीशन ट्रू होने चाहिए तभी ये पूरा कंडीशन ट्रू माना जाएगा, ठीक है। तो एक कंडीशन यानी कि एंड में से एक कंडीशन, ये जो कंडीशन ये फॉल्स हो गया तो ये पूरा आपका कॉन्सेप्ट फेल हो जाता है और ये लूप आपका रन नहीं करेगा बिकॉज ये पूरा कंडीशन ट्रू नहीं होता है, ठीक है। जब ये कंडीशन ट्रू नहीं हुआ तो ये लूप रन नहीं करता है और आपका ट्रेवर्स यहीं तक रहता है और आपको पता चल जाता है कि मुझे इसके बाद इंसर्ट करना है मेरा नया Node, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अभी इसको हम थोड़ा सा रिमूव कर देते हैं। ओके, सो आई होप कि फोर लूप तो क्लियर होगा, किस तरीके से हम लोगों ने ट्रेवर्स किया ये भी क्लियर होगा। ओके, हम लोगों ने पता लगा लिया कि हम लोगों को किस पोजीशन के बाद यानी कि किस Node के बाद हमें इंसर्ट करना है, यानी कि हमें यहाँ इंसर्ट करना है। तो हमारा जो पी है अभी यहाँ इस पोजीशन पर आ चुका है, ठीक है। इसके बाद हमें इंसर्ट करना है। तो हमने ट्रेवर्स का काम खत्म कर लिया, यानी कि हमने पता लगा लिया है कि हमें किस Node के बाद इंसर्ट करना है। ओके, अब हमारा काम क्या है, अब हमारा काम ये है कि नए Node का जो ये लिंक पार्ट है इसमें इसका एड्रेस देना, जिससे कि ये इससे लिंक हो सके, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इसके लिए कोड लिखते हैं टेम्प, ये ये एरो, मैं इसको एरो बोल रहा हूँ, ठीक है, temp arrow link, temp arrow link मतलब टेम्प एरो लिंक यानी कि यहाँ p equal sorry sorry equal p arrow link, यानी कि पी लिंक कितना है, देखिए पी लिंक है थ्री हंड्रेड, ये थ्री हंड्रेड को आपको यहाँ लिखने का है, मतलब लिंक में टेम्प लिंक में असाइन कर दो थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो ये लिंक हट जाएगा और यहाँ थ्री हंड्रेड आ जाता है, ठीक है। पी लिंक में देखिए पी हम लोगों ने पहले से हम लोगों ने पी को उस स्थान तक पहुंचा दिया है जहां इसका इसको होना चाहिए। तो पी लिंक में क्या है थ्री हंड्रेड, तो इस थ्री हंड्रेड को हम लोगों ने इसके जगह पर असाइन कर दिया, यानी कि टेम्प एरो लिंक में असाइन कर दिया, तो यहाँ थ्री हंड्रेड आपका आ जाता है। और इससे क्या होता है कि ये इससे कनेक्ट हो जाता है।
ठीक है। अब दूसरा हमारा काम ये है कि यहाँ से 300 को हटाना है और आपको यहाँ 400 लिखना है। तो इसके लिए हम लोग कोड लिखते हैं पी लिंक टेम्प। देखिए एरो लिंक, तो पी एरो लिंक यानी कि हम लोग इसमें चेंज करने वाले हैं। तो इसमें क्या चेंज करने वाले हैं, टेम्प, टेम्प यानी कि 400। सो आप सिंपली कर ये रहे हैं कि आप पी लिंक में यानी कि यहाँ पर टेम्प में जो है उसको असाइन कर रहे हैं। तो आप यहाँ 300 को हटा कर क्या कर रहे हैं, 400, जिससे होगा ये कि ये इससे लिंक्ड हो जाएगा और इसमें कुछ भी नहीं है। बाकी सारा काम आप कर चुके हैं। ये Singly Linked List में आपका हो चुका है, ये डिसअटैच हो जाता है। ये मैंने स्लाइड में आई थिंक मिस कर दिया हुआ है, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ एड्रेस 400 करते हैं ये इससे डिसअटैच हो जाता है, ठीक है। इस, इस तरीके से आपने Singly Linked List में इसको कन्वर्ट कर दिया, मतलब बना दिया है नए Node के इंसर्ट होने के बाद। और इस तरीके से आप किसी भी पोजीशन पर एक नया Node इंसर्ट कर सकते हैं। आई होप कि गाइज ये जो कोड है ये आप याद रखिएगा, बिकॉज अगले प्रोग्राम में, मे बी अगले प्रोग्राम में, मुझे ठीक से पता नहीं कि मैं अगले प्रोग्राम में क्या करने वाला हूँ, शायद यही इसका प्रोग्राम देख लेंगे हम लोग कोडिंग। ओके, सो ये सारी चीज़ें हम लोग वहाँ लिखेंगे, तो वहाँ मैं इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करूँगा। ओके, सो आपको पता होना चाहिए कि इसका मीनिंग क्या होता है, क्योंकि हम लोगों ने एक ही चीज़ को लिखा हुआ है, ठीक है। होपफुली अगर सब कुछ ठीक रहा, अगर मेरे दिमाग में कुछ और नहीं आता तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे insertion and empty list, insertion node in empty list, insertion at beginning, insertion at, at the end और इंसर्शन एट nth पोजीशन। तो यहाँ इंसर्शन का जो चारों कॉन्सेप्ट हम लोगों ने देखा उसका एक हम लोग प्रोग्राम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, so thanks for watching.